Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक कवर करने वाले हैं। टॉपिक का नाम है Optuna. I am pretty sure अगर आपने थोड़ा भी टाइम स्पेंड किया होगा Machine Learning में और डीप लर्निंग में तो शायद आपको ये नाम पहले भी सुनने को मिला होगा। Optuna क्या है मैं आपको जल्दी से बताता हूँ। Optuna एक HyperParameter Tuning फ्रेमवर्क है जिसको आप अपने मशीन पे इंस्टॉल कर सकते हो और इसकी हेल्प से आप बहुत झट से बड़े कॉम्प्लेक्स डेटा सेट्स के ऊपर HyperParameter Tuning कर सकते हो। आज की डेट में इंडस्ट्री में this is one of the preferred way of doing HyperParameter Tuning and that is why I feel कि आपको इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं कि मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा कि Optuna की खासियत क्या है, क्यों आप इसको प्रेफर करते हो over other options like grid search and random search. उसके बाद हम क्या करेंगे कि Optuna के कोर फीचर्स क्या है वो डिस्कस करेंगे और लास्ट में मैं प्रैक्टिकली आपको एक कोड के ऊपर Optuna को चला के दिखाऊंगा। By the end of this video मेरा गोल ये है कि आपको Optuna के बारे में काफ़ी आइडिया मिल जाए और लास्ट में मैं आपके साथ कुछ रिसोर्सेज भी शेयर करूंगा जिसको अगर आप गो थ्रू करोगे तो आप Optuna को बहुत अच्छे से मास्टर कर सकते हो। तो I am super excited for the video, let's start.
So guys, Optuna को पढ़ने के पहले मैं आपको थोड़ा मोटिवेट करना चाहता हूँ कि आपको Optuna क्यों पढ़ना चाहिए। आपके पास ऑलरेडी HyperParameter Tuning करने के लिए दो बहुत अच्छे टूल्स हैं। एक का नाम है ग्रिड सर्च सीवी और दूसरे का नाम है रैंडम सर्च सीवी। और अभी तक हमने जितने भी प्रोजेक्ट्स किए हैं उनमें हमने इन दोनों टूल्स को ही यूज़ किया। तो ऐसी क्या प्रॉब्लम आ गई इन दोनों टूल्स में कि हमें एक नए टूल की ज़रूरत पड़ रही है, वो हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो ये बात डिस्कस करने के लिए एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट लेते हैं, वही अपना पुराना प्रॉब्लम स्टेटमेंट जहाँ पर हम एक Machine Learning प्रॉब्लम के ऊपर काम कर रहे हैं, जहाँ पर हमें स्टूडेंट्स का डेटा दिया हुआ है, स्पेसिफिकली उनका सीजीपीए और उनका आईक्यू, और इस डेटा के बेसिस पे मुझे प्रिडिक्ट करना है कि उनका Placement होगा या नहीं होगा। ठीक है, this is a classification problem और मैंने डिसाइड किया है कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए I will be using random forest. ठीक है, सो बहुत सिंपल है, मुझे क्या करना है, इस डेटा के ऊपर रैंडम फॉरेस्ट को इस तरीके से ट्रेन करना है कि मेरा जो एक्यूरेसी है वो मैक्सिमम आए। और आपको शायद पता होगा कि रैंडम फॉरेस्ट में बहुत सारे हाइपर पैरामीटर्स होते हैं और फिलहाल हम सिर्फ दो हाइपर पैरामीटर्स पे फोकस कर रहे हैं। फर्स्ट is max depth, मतलब रैंडम फॉरेस्ट के अंदर जो डिसीजन ट्रीज हैं उनका डेप्थ कितना होना चाहिए, और सेकंड है एन एस्टिमेटर्स, टोटल कितने डिसीजन ट्रीज हम लोग यूज करेंगे रैंडम फॉरेस्ट बनाने के लिए। हम इन दोनों हाइपर पैरामीटर्स पे फोकस करने वाले हैं। अब बेसिकली प्रॉब्लम स्टेटमेंट ये हो चुका है इस पॉइंट पे कि हमें मैक्स डेप्थ और एन एस्टिमेटर की ऐसी वैल्यूज चाहिए जिनकी हेल्प से जब हम रैंडम फॉरेस्ट को इस डेटा पे ट्रेन करें तो हमारा एक्यूरेसी मैक्सिमम आए। ये हमारा प्रॉब्लम स्टेटमेंट है। नाउ द प्रॉब्लम इज, हमें पहले से कभी भी ये पता नहीं चलेगा कि मैक्स डेप्थ की क्या वैल्यू सबसे ज़्यादा सूटेबल है, एन एस्टिमेटर की सबसे ज़्यादा कौन सी वैल्यू सूटेबल है। और इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या आता है, HyperParameter Tuning, जहाँ पे हम क्या करते हैं कि हम हाइपर पैरामीटर की अलग-अलग वैल्यूज़ को लेते हैं और फिर उन अलग-अलग वैल्यूज़ के लिए मॉडल को बार-बार ट्रेन करते हैं। ठीक है, तो आपको सबसे पहले क्या करना होता है कि अपने इंट्यूशन, अपने डोमेन नॉलेज के बेसिस पे एक सर्च स्पेस डिफाइन करना होता है। आप ये डिसाइड करते हो कि आप मैक्स डेप्थ की कौन-कौन सी वैल्यूज को सर्च करना चाहते हो। सो लेट्स से मैंने डिसाइड किया कि मैं वन से लेके फाइव तक सारी वैल्यूज को टेस्ट करूंगा। सिमिलरली मैं डिसाइड कर, मुझे ये डिसाइड करना है कि एन एस्टिमेटर्स की कौन सी वैल्यूज को मुझे ट्राई आउट करना है। तो मैंने डिसाइड किया कि मैं पचास से लेकर के टू फिफ्टी के बीच में सारी वैल्यूज ट्राई करूंगा फिफ्टी फिफ्टी के इंटरवल पे। मतलब मैं फिफ्टी को ट्राई करूंगा, मैं हंड्रेड को ट्राई करूंगा, मैं वन फिफ्टी को ट्राई करूंगा, टू हंड्रेड को ट्राई करूंगा एंड देन टू फिफ्टी को ट्राई करूंगा। ठीक है, तो इस डिस्कशन के बेसिस पे हमारे पास हमारा सर्च स्पेस आ चुका है। सो, हमारा सर्च स्पेस कुछ ऐसा दिखाई देता है। You can see this is our search space. ठीक है, जहां पर हमें एन एस्टिमेटर की पांच वैल्यूज को ट्राई करना है और हमें मैक्स डेप्थ की पांच वैल्यूज को ट्राई करना है और ऑब्वियसली इनके सारे कॉम्बिनेशंस को हमें ट्राई करना है। तो इन अ वे हमारे पास ये एक ग्रिड बन गया है जहां पे सारे पॉसिबल कॉम्बिनेशंस हैं जो हमें ट्राई करने हैं। ठीक है, अब यहाँ पे पिक्चर में कौन आता है, हमारा फर्स्ट टूल जो हमने बहुत पहले पढ़ा था, ग्रिड सर्च। ग्रिड सर्च बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा बंदा है, एकदम सनी देओल वाला अप्रोच है इसका। वो क्या करता है, वो इस ग्रिड में जाता है और हर पॉसिबल कॉम्बिनेशन को ट्राई आउट करता है। जैसे वो सबसे पहले यहाँ पे आएगा, फर्स्ट कॉम्बिनेशन। फर्स्ट कॉम्बिनेशन क्या है कि आपका मैक्स डेप्थ वन होना चाहिए और आपका एन एस्टिमेटर फिफ्टी होना चाहिए। इन वैल्यूज को लेकर के वो मॉडल को ट्रेन करता है और फिर टेस्ट डेटा के ऊपर एक्यूरेसी निकालता है। मान लो हमारा एक्यूरेसी आया सेवेंटी वन, तो काम हो गया। अब हम बढ़ेंगे अगले कॉम्बिनेशन की तरफ। अगला कॉम्बिनेशन क्या है कि मैक्स डेप्थ वन है और आपका एन एस्टिमेटर हंड्रेड है। फिर से इस कॉम्बिनेशन के लिए उसने डेटा के ऊपर ट्रेनिंग की और टेस्ट डेटा के ऊपर एक्यूरेसी निकाला। मान लो एक्यूरेसी आई सिक्सटी नाइन। फिर वो जाएगा अगले कॉम्बिनेशन की तरफ, वन और वन फिफ्टी, फिर से मॉडल को ट्रेन करेगा, मान लो सेवेंटी फोर परसेंट एक्यूरेसी आई। और ऐसा करते करते वो सारे के सारे ट्वेंटी फाइव कॉम्बिनेशंस पे मॉडल को ट्रेन करेगा, एक्यूरेसी निकालेगा। और जब ये पूरा काम हो जाएगा तो वो जा करके सर्च करेगा कि भाई कौन सा एक्यूरेसी वैल्यू मैक्सिमम है। तो मान लो ये वाला एक्यूरेसी वैल्यू मैक्सिमम है, तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो मेरे हाइपर पैरामीटर वैल्यूज हैं वही मुझे, मुझे यूज करने चाहिए।
राइट। तो this is how grid search CV work, right. ये आपको ऑलरेडी पता है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि ग्रिड सर्च सीवी में प्रॉब्लम क्या है, तो बहुत ऑब्वियसली आप इसका आंसर दे पाओगे कि प्रॉब्लम ये है कि this is very costly, right. आप क्या कर रहे हो, आप हर पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन ट्राई आउट कर रहे हो। What if मेरे पास नंबर ऑफ पैरामीटर वैल्यूज और ज़्यादा हो, मान लो यहाँ तो मैंने वन टू फाइव लिया, what if मैं वन टू ट्वेंटी ले लूँ, तो सडनली से अब ट्वेंटी मल्टीप्लाइड बाय फाइव मुझे सौ बार मॉडल को ट्रेन करना है rather than twenty five times model को ट्रेन करने के। सिमिलरली what if मैं यहाँ पे एक और हाइपर पैरामीटर वैल्यू ले आऊँ, मैक्स सैम्पल्स स्प्लिट, ये भी एक हाइपर पैरामीटर होता है। What if मैं इसकी भी वैल्यूज को ट्राई आउट करना चाहता हूँ, तो कॉम्बिनेशंस बढ़ने लग जाएंगे और जितने कॉम्बिनेशंस आपके बढ़ेंगे उतना ज़्यादा बार आपको मॉडल को ट्रेन करना है। और ये तो बहुत छोटा डेटा सेट है। What if आप डीप लर्निंग के ऊपर काम कर रहे हो जहाँ पर आपके पास मैसिव अमाउंट में डेटा होता है और उसके ऊपर न्यूरल नेटवर्क्स को ट्रेन करने में बहुत टाइम लगता है। तो इमेजिन आप एक बड़े डेटा सेट पे एक न्यूरल नेटवर्क को ट्रेन कर रहे हो सौ बार, कितना ज़्यादा टाइम लगेगा। तो this is the biggest problem with grid search CV कि अगर आप इसको सारा टाइम देते हो, सारा कंप्यूटेशन पावर देते हो, तो ये आपको बेस्ट रिजल्ट निकाल के दे देगा, बट कई सिनेरियोज में सारे पॉसिबल कॉम्बिनेशंस को ट्राई आउट करना पॉसिबल ही नहीं है। This is the problem with grid search CV. तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आता है रैंडम सर्च। रैंडम सर्च थोड़ा सा सिंप्लीफाइड अप्रोच रखता है और वो बोलता है कि मैं सारे कॉम्बिनेशंस ट्राई नहीं करूंगा, मैं रैंडमली कोई भी कॉम्बिनेशंस को ट्राई करूंगा। सो आप मुझे बताओ, मैं सिर्फ फाइव कॉम्बिनेशंस ट्राई करना चाहता हूं, तो आपने इसको बोला कि भाई फाइव कॉम्बिनेशंस ट्राई करो, तो वो क्या करेगा, सबसे पहले मान लो उसने ये वाला कॉम्बिनेशन ट्राई किया। अब इसके बाद कुछ ज़रूरी नहीं है कि वो अगला ही कॉम्बिनेशन ट्राई करेगा, हो सकता है वो ये वाला कॉम्बिनेशन ट्राई कर ले, उसके बाद हो सकता है वो ये वाला कॉम्बिनेशन ट्राई कर ले, उसके बाद ये वाला कर ले और उसके बाद ये वाला कर ले, और बस ये फाइव कॉम्बिनेशंस ट्राई करके वो निकल जाएगा और इन फाइव में जो उसको बेस्ट वैल्यू मिलेगी उसको यूज कर लेगा। So this is a very simplistic approach. इसका फायदा क्या है? इसका फायदा ये है कि आपका कंप्यूटेशन बच रहा है, और इसका नुकसान क्या है वो भी बहुत ऑब्वियस है कि ऐसा हो सकता है कि आपकी बेस्ट वैल्यू यहाँ छुपी हुई थी बट रैंडम सर्च ने इसको ट्राई आउट ही नहीं किया एंड वो वैल्यू मिस हो गई, आपको सब पार सॉल्यूशन के साथ कॉम्प्रोमाइज करके रहना पड़ गया। सो ये दो जो हमारे मेन अप्रोचेस हमने आज तक यूज किए हैं, इन दोनों में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कौन आता है? Optuna.
Optuna की जो सबसे बड़ी खासियत है वो ये है कि ये एक अलग टाइप का सर्च यूज करता है। अभी तक हमने दो सर्चेस देखे, एक था ग्रिड सर्च जो लीनियरली सारे कॉम्बिनेशन को ट्राई आउट कर रहा था, एक था रैंडम सर्च जो रैंडमली कोई भी कॉम्बिनेशन को उठा के ट्राई आउट कर रहा था। यहाँ पर हम एक अलग टाइप का सर्च यूज करते हैं जिसको हम बेजियन सर्च बोलते हैं, और इसको हम ऐसे बोल सकते हैं कि ये थोड़ा मैथमेटिकल तरीका है सर्चिंग का, प्रोबेबिलिटी से बहुत इंस्पायर्ड है। ठीक है, अब मैं बहुत ज़्यादा तो नहीं घुसना चाहता हूँ बेजियन सर्च के अंदर कि बेजियन सर्च मैथमेटिकली कैसे काम करता है, बिकॉज ये खुद में एक टॉपिक है, बट मैं आपको एक रफ आइडिया देना चाहता हूँ कि बेजियन सर्च काम कैसे करता है। सो बेजियन सर्च सबसे पहले ये बोलता है कि अगर max depth and N estimator की वैल्यू को चेंज करने से एक्यूरेसी वैल्यू चेंज होती है, तो इसका मतलब ये है कि मैक्स डेप्थ और एन एस्टिमेटर और एक्यूरेसी के बीच में कोई तो मैथमेटिकल रिलेशनशिप है। सही बात है, सोच के देखो ना, अगर मैं रैंडम फॉरेस्ट के अंदर मैक्स डेप्थ की वैल्यू को चेंज कर दूं, पाँच से पच्चीस कर दूं, तो पक्की बात है कि मेरा एक्यूरेसी चेंज होगा। सिमिलरली अगर मैं एन एस्टिमेटर जो कि पहले दस था उसको सौ कर दूं, तो पक्की बात है कि एक्यूरेसी चेंज होगा, ऊपर जाएगा नीचे जाएगा मुझे नहीं पता, बट कुछ तो चेंज होगा, राइट। तो इससे ये बात तो एकदम क्लियर है कि मैक्स डेप्थ, एन एस्टिमेटर और एक्यूरेसी के बीच में कुछ तो रिलेशनशिप है, कुछ तो मैथमेटिकल रिलेशनशिप है that we don't know, right. तो क्या मैं इसको मैथमेटिकली इस तरीके से लिख सकता हूं that accuracy is a function of both max depth and N estimator. तो बेजियन सर्च सबसे पहले ये फैक्ट एस्टैब्लिश करता है कि आपका मैक्स डेप्थ और एन एस्टिमेटर और एक्यूरेसी के बीच में एक फंक्शन एग्जिस्ट करता है, एक मैथमेटिकल रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है। वो रिलेशनशिप क्या है वो मुझे नहीं पता, बट हो सकता है कि वो कुछ ऐसा दिखाई दे, उसके बीच कुछ ऐसा ग्राफ हो जहां पे एक्स एक्सिस पे हो आपका मैक्स डेप्थ, वाई एक्सिस पे आपका हो एन एस्टिमेटर और जेड एक्सिस पे आपका हो एक्यूरेसी। तो ये कुछ एक थ्री डी ग्राफ है। फिलहाल यहाँ पे आपको पैराबोला दिखाई दे रहा है, बट कोई जरूरी नहीं है कि वो पैराबोला हो, it can be anything, right. तो अब बेजियन सर्च क्या करता है, बेजियन सर्च इस ग्राफ का नेचर फाइंड आउट करने की कोशिश करता है, ठीक है। क्योंकि अगर उसको इस ग्राफ का नेचर पता चल गया तो वो बहुत आसानी से ये मैक्सिमा निकाल सकता है। और उसको मैक्सिमा क्यों चाहिए? बिकॉज हम मैक्सिमम एक्यूरेसी निकालना चाहते हैं। और जैसे ही मुझे मैक्सिमम एक्यूरेसी मिल जाएगी, उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो भी वैल्यू है मैक्स डेप्थ की और जो भी वैल्यू है एन एस्टिमेटर की, वो भी मुझे मिल जाएगी और मेरा काम हो जाएगा। So in short, Bayesian search ने एक अलग रास्ता यूज किया। उसने बोला कि इन तीनों क्वांटिटीज के बीच में एक मैथमेटिकल रिलेशनशिप है जो मुझे नहीं पता, बट अगर मैं उसको खोज लूंगा तो मैं बहुत आसानी से उसका मैक्सिमा खोज लूंगा, और अगर मैं उसका मैक्सिमा खोज लूंगा तो उसके corresponding max depth and N estimator value मुझे मिल जाएगी, ठीक है। अब बिहाइंड द सीन्स ये पूरी चीज़ कैसे होती है वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स डिस्कशन है, बट रफली ऐसे समझो कि आप जैसे जैसे पॉइंट्स ट्राई आउट करते जाते हो, जैसे जैसे अलग अलग कॉम्बिनेशंस ट्राई आउट करते जाते हो, तो आपको इंफॉर्मेशन मिलते जाता है कि उस पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन के अगेंस्ट एक्यूरेसी क्या है। मैं समझाता हूं मैं क्या बोल रहा हूं। मान लो सबसे पहले आपने ये ट्राई किया कि मैक्स डेप्थ फाइव होना चाहिए और एन एस्टिमेटर हंड्रेड होना चाहिए। आपने इस सेटिंग के ऊपर मॉडल को ट्रेन किया तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग आपको एक एक्यूरेसी वैल्यू मिली सेवेंटी फाइव। तो इसका ये मतलब है कि मुझे इस ग्राफ के ऊपर एक पॉइंट मिल गया है, राइट। सोच के देखो, अगर मुझे ये तीन डेटा पॉइंट्स मिल गए तो ये तीन डेटा पॉइंट्स इस ग्राफ के ऊपर ही होंगे, राइट। सो मान लो ये डेटा पॉइंट इस जगह पे है। फिर आपने एक और कॉम्बिनेशन ट्राई किया, मान लो max depth ten, N estimator one fifty और आपका एक्यूरेसी आया सिक्सटी नाइन, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको फिर से कोई और पॉइंट इस ग्राफ के ऊपर मिल गया। इस तरीके से आप तीन चार कॉम्बिनेशंस ट्राई करते हो और इन तीन चार कॉम्बिनेशंस को ट्राई करने से आपको इस ग्राफ के ऊपर कुछ कुछ पॉइंट्स मिल जाते हैं, ठीक है। मतलब सिंपल शब्दों में अगर मैं आपको समझाऊं, rather than taking a three D example, let's say कि हम एक टू डी एग्जाम्पल ले रहे हैं जहां पे हमारे पास सिर्फ मैक्स डेप्थ है और एक्यूरेसी है, एन एस्टिमेटर नहीं है। तो ऑब्वियसली इनके बीच का जो ग्राफ है वो टू डी होगा, ठीक है। अब थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि इनके बीच का जो रिलेशनशिप है वो पैराबोला है, बट वो हमें नहीं पता, छुपा हुआ है, हमें नहीं पता। सो हमने क्या किया, अलग अलग मैक्स डेप्थ वैल्यूज को ट्राई किया। पहले हमने ट्राई किया फाइव, ये फाइव, ये मैक्स डेप्थ है, ये एक्यूरेसी है। तो हमने सबसे पहले फाइव को ट्राई किया, फाइव के कॉरस्पॉन्डिंग हमारा जो एक्यूरेसी आया वो आया एट्टी फाइव, मान लो ये वाला पॉइंट। तो ये हमारा फर्स्ट डेटा पॉइंट है ऑन द कर्व। फिर हमने ट्राई किया टेन, टेन ट्राई करने पे हमारा एक्यूरेसी आया मान लो सिक्सटी फाइव, तो वो ये, ये पॉइंट है। फिर मैंने ट्राई किया फिफ्टीन, तो फिफ्टीन से मेरा एक्यूरेसी फिर आया एट्टी फोर, मतलब कुछ ये वाला पॉइंट। तो तीन बार जब मैंने मॉडल को ट्रेन किया तो मुझे ये तीन पॉइंट्स मिले। अब ये तीन पॉइंट्स से what I can do is I can try to figure out कि इन दोनों क्वांटिटीज के बीच का रिलेशनशिप कैसा है। तो शायद ऐसा हो सकता है, राइट। तो this is what Bayesian search is doing. What it is doing is कि वो कुछ कुछ कॉम्बिनेशंस ट्राई कर रहा है, कुछ कुछ कॉम्बिनेशंस ट्राई कर रहा है, और फिर ये तीन चार कॉम्बिनेशंस ट्राई करने के बाद उसके अंदर एक इंटेलिजेंस है जो ये समझ पा रहा है कि ग्राफ कैसा होगा, वो थोड़ा थोड़ा उस ग्राफ को अनकवर कर पा रहा है, और फिर इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे वो और नए कॉम्बिनेशंस ट्राई आउट करता है। जैसे वो इन चारों के बेसिस पे सोचेगा कि अब मुझे नेक्स्ट ये वाला ट्राई करना चाहिए, फिर जैसे ये पाँच पॉइंट्स का इंफॉर्मेशन आएगा तो वो थोड़ा और ग्राफ को अनकवर करेगा, उससे फिर उसको थोड़ा और आइडिया लगेगा कि नेक्स्ट मुझे ये वाला ट्राई करना चाहिए। सो यहाँ पर आप नंबर ऑफ कॉम्बिनेशंस कम ट्राई कर रहे हो, बट आप इंटेलिजेंटली कॉम्बिनेशंस को ट्राई आउट कर रहे हो और कॉन्स्टेंटली उस ग्राफ को इमेजिन करने की कोशिश कर रहे हो। और फिर एक टाइम ऐसा आता है जब आप कंप्लीटली उस ग्राफ को समझ पाते हो और उसके मैक्सिमा को खोज पाते हो, और फिर that is your end point, आपका रिजल्ट आपको मिल जाता है। So the main difference between grid search and random search and Bayesian search is कि grid search and random search they are dumb searches. मतलब वो प्रीवियस सर्च से जो इंफॉर्मेशन मिलता है उसको यूज नहीं करते। मतलब इस सर्च से मेरा एक्यूरेसी क्या आया, ये इंफॉर्मेशन मुझे अगले सर्च में कोई काम नहीं आने वाला। बट बेजियन सर्च में पिछले सर्च में जो हुआ वो आगे के सर्चेस को हेल्प करता है, ठीक है। तो रफली this is the whole theory. I know बहुत डेप्थ में हम नहीं गए, बट मैंने आपको इंट्यूशन देने की कोशिश की। बाकी एक पेपर का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, अगर आप चाहो तो जाकर के चेकआउट कर सकते हो। uh, उसमें काफ़ी डिटेल में समझाया हुआ है कि बेजियन सर्च काम कैसे करता है। बट रफली अगर मैं आपको एक रीज़न दूँ Optuna पढ़ने का, तो वो ये है कि Optuna का सबसे बड़ा जो पावर है वो ये है कि वो behind the scenes Bayesian search या Bayesian Optimization को यूज करता है, which is a intelligent way of searching the best hyper parameter values. ये चीज आपको ग्रिड सर्च और रैंडम सर्च में नहीं मिलेगी, और ये सबसे बड़ा रीजन है Optuna को यूज करने का, ठीक है। तो now that you have some intuition, some idea कि Optuna क्यों इंपॉर्टेंट है, अब मैं आपको, अ, कोड के थ्रू दिखाता हूँ कि Optuna को आप कैसे एक प्रॉब्लम के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। अब गाइज Optuna को प्रैक्टिकली एक बार करने के पहले I would like कि आपको कुछ की टर्म्स पता हो, क्योंकि अगर आपको ये टर्म्स पता नहीं होंगे तो आपको Optuna का कोड देख करके थोड़ा डर लगेगा, ठीक है। तो मैं आपको पाँच टर्म्स बताने वाला हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट है और आप बार-बार कोड में उसको देखोगे। तो सबसे पहला जो टर्म है वो है स्टडी, ठीक है। स्टडी किसको बोलते हैं मैं आपको एकदम सिंपल शब्दों में समझाता हूँ। थोड़ी देर पहले मैंने आपको बोला था कि हमारे पास ये डेटा सेट है C G P I Q वाला, इसके ऊपर हम एक रैंडम फॉरेस्ट मॉडल को ट्रेन करना चाहते हैं और हम दो हाइपर पैरामीटर्स लेके चलना चाहते हैं, max depth and N estimators. और हमारा गोल ये है कि हम मैक्स डेप्थ और एन एस्टिमेटर्स की ऐसी वैल्यू खोज पाए जिसकी हेल्प से मुझे एक्यूरेसी मैक्सिमम मिले, राइट।
तो ये जो पूरा टास्क है जहां पे मैं एक डेटा सेट के ऊपर एक एल्गोरिदम को ट्रेन कर रहा हूं और उसकी हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग कर रहा हूं, इस पूरे टास्क को Optuna स्टडी बुलाता है। ठीक है, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है, a study in Optuna is an optimization session that encompasses multiple trials. Trials क्या होते हैं आपको थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा। It's essentially a collection of trials aimed at optimizing the objective function. Again, objective function is something जो हम लोग थोड़ी देर के बाद डिस्कस करेंगे। फिलहाल बस ऐसे समझो, एक डेटा सेट है, एक एल्गोरिदम है, उस एल्गोरिदम के कुछ हाइपर पैरामीटर्स हैं, उन हाइपर पैरामीटर्स की बेस्ट वैल्यू हमें निकालनी है। ये जो पूरा प्रोसेस हमें करना है इसको हम स्टडी बुलाते हैं Optuna के लैंग्वेज में। ठीक है, अब आता है सेकेंड टर्म। सेकेंड टर्म है ट्रायल। सो ट्रायल का कॉन्सेप्ट क्या है? ट्रायल का कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है। आपको बेस्ट हाइपर पैरामीटर वैल्यू निकालनी है। इसके लिए आप क्या करते हो, अलग-अलग कॉम्बिनेशंस ट्राई आउट करते हो। सो let's say आपने सबसे पहले ये वाला कॉम्बिनेशन ट्राई आउट किया जहां पे मैक्स डेप्थ वन था और हाइपर, एन, एन एस्टिमेटर की वैल्यू फिफ्टी थी। उसके बाद मान लो आपने ये वाला ट्राई किया जहां पे मैक्स डेप्थ टू था और एन एस्टिमेटर की वैल्यू हंड्रेड थी। तो आप क्या कर रहे हो कि ये जो अलग-अलग नंबर्स ट्राई कर रहे हो, इन, इन्हीं को हम ट्रायल बुलाते हैं बेसिकली। सो होता क्या है कि हम ये वैल्यूज को ले रहे हैं मैक्स डेप्थ वन और एन एस्टिमेटर फिफ्टी, और इस वैल्यू को लेकर के अपने मॉडल को ट्रेन कर रहे हैं डेटा के ऊपर। तो for each unique combination we are training our model, right? तो every time that we are training this model we can call this process a trial. ठीक है, एंड that is why जब आप सारे ट्रायल्स को मिला देते हो तो वही आपका स्टडी होता है, because सारे ट्रायल्स को अगर आप एग्जीक्यूट करोगे तो ऑटोमेटिकली आपको एक बेस्ट ट्रायल मिलेगा और बेस्ट ट्रायल में आपको आपकी बेस्ट हाइपर पैरामीटर वैल्यूज मिलेंगी। सो नटशेल में trial is one single run और one single experiment that you are doing, और खूब सारे ट्रायल्स का कॉम्बिनेशन बिकम्स द स्टडी। ठीक है, I hope आपको ये बात समझ में आ गई। अगली चीज है, अ, ट्रायल पैरामीटर्स। सो हर ट्रायल के दौरान आपके हाइपर पैरामीटर्स की एक वैल्यू होती है। जैसे मान लो जब आप ये वाला ट्रायल कर रहे हो तो इस टाइम पे आपके जो हाइपर पैरामीटर्स हैं उसकी कुछ वैल्यू होगी। जैसे मैक्स डेप्थ की वैल्यू टू है, एन एस्टिमेटर की वैल्यू हंड्रेड है, तो इनको हम ट्रायल पैरामीटर्स बोलते हैं फॉर that particular trial. ठीक है, I hope ये भी आपको समझ में आ गया। उसके बाद आता है objective function. So objective function क्या होता है? ऑब्जेक्टिव फंक्शन ही वो रिलेशनशिप है जिसको हम खोजने निकले हैं। ठीक है, सो मैंने आपको बताया थोड़ी देर पहले कि आपके max depth and N estimator and accuracy के बीच में एक रिलेशनशिप है, राइट? और ये रिलेशनशिप हिडन है।
मैं बस इतना कर सकता हूं कि मैं मैक्स डेप्थ की एक वैल्यू दे सकता हूं, एन एस्टिमेटर की एक वैल्यू दे सकता हूं और पूरे मॉडल को ट्रेन करके एक्यूरेसी की वैल्यू निकाल सकता हूं। इतना मैं कर सकता हूं। तो ये जो पूरा प्रोसेस है जहां पे मैं मैक्स डेप्थ की एक वैल्यू दे रहा हूं, एन एस्टिमेटर की एक वैल्यू दे रहा हूं और पलट के मुझे मेरा एक्यूरेसी का वैल्यू मिल रहा है, इस पूरे के पूरे चीज को हम ऑब्जेक्टिव फंक्शन बुलाते हैं। This is called objective function, this process is called objective function, ठीक है। And the last thing is sampler. Sampler is the most important thing in Optuna. So जैसा कि मैंने आपको बोला कि Optuna Bayesian सर्च यूज करता है और बेजियन सर्च की सबसे खास बात क्या है कि वो आपके सर्च स्पेस के अंदर प्रॉमिसिंग रीजन्स खोज सकता है। सो, अगर आपने ये दोनों कॉम्बिनेशंस ट्राई किए, उसके बाद आपने ये कॉम्बिनेशन ट्राई किया, तो इन तीन डेटा पॉइंट्स के बेसिस पे वो ये समझ पाता है कि अगला हमें ये ट्राई करना चाहिए। फिर इन चार के बेसिस पे वो ये समझ पाता है कि हमें अगला ये ट्राई करना चाहिए। फिर इन पांच के बेसिस पे वो समझ पाता है कि हमें अगला ये ट्राई करना चाहिए। तो ये इंटेलिजेंस उसके अच्छे उसके पीछे काम कर रहा है, राइट। तो sampler is that main component जो आपको ये बताता है कि बेस्ड ऑन अभी तक का डेटा आपको नेक्स्ट कौन सा कॉम्बिनेशन ट्राई करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखो लिखा हुआ है, a sampler is the algorithm that suggests which hyperparameter should be evaluated next, ठीक है। खूब सारी पॉसिबिलिटीज हैं, खूब सारे कॉम्बिनेशंस हैं, बट अभी तक मैंने जितना डेटा देखा है, जितना मैंने ट्रायल्स रन किए हैं, उसके बेसिस पे नेक्स्ट मुझे कौन सा हाइपर पैरामीटर वैल्यूज को ट्राई आउट करना चाहिए, ये सैम्पलर मुझे बताता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक सैम्पलर यूज होता है जिसको हम TPE बुलाते हैं। बहुत ही फेमस सैम्पलर है, जो पेपर मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है उसमें आपको TPE का भी मैथमेटिक्स दिखाई देगा। TPE का फुल फॉर्म होता है ट्री स्ट्रक्चर्ड पार्सन एस्टिमेटर। तो Optuna बाय डिफॉल्ट ये सैम्पलर यूज करता है, ठीक है। तो sampler is like the key component जो बिहाइंड द सीन्स पूरा का पूरा Bayesian Optimization एग्जीक्यूट करके आपको दे रहा है, ठीक है। तो ये पांच टर्म्स आपको पता होने चाहिए, अदरवाइज कोड में आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा। सबसे पहला हमने सीखा स्टडी क्या होता है, ओवरऑल पूरा का पूरा जो एक्सपेरिमेंट जिसमें हम बेस्ट हाइपर पैरामीटर वैल्यूज निकालना चाह रहे हैं उसको हम स्टडी बुलाते हैं। uh, हर स्टडी में मल्टीपल ट्रायल्स होते हैं, तो हर ट्रायल में आप कुछ ट्रायल पैरामीटर्स लेके चलते हो, और इसके अलावा objective function is the main function जिससे हम हाइपर पैरामीटर वैल्यू भेज रहे हैं और पलट के हमें एक्यूरेसी मिल रही है, ठीक है। And lastly sampler is the main guy जो बिहाइंड द सीन्स पूरा का पूरा डिसीजन मेकिंग कर रहा है कि नेक्स्ट कौन सा हाइपर पैरामीटर वैल्यू आपको ट्राई आउट करना चाहिए फॉर द नेक्स्ट ट्रायल, ठीक है। तो ये चार पाँच चीज़ें आपको पहले से पता होनी चाहिए। Now that we know कि ये चार पाँच चीज़ें क्या हैं, अब हम कोड देखेंगे। सो गाइज, कोड मैंने पहले से लिख रखा है और कोड आपको दिखाने के पहले बस एक क्विक डिस्क्लेमर है। कोड आपको डिफिकल्ट नहीं लगेगा, कोड बस आपको थोड़ा नया लगेगा। सो, मैं जहाँ भी मुझे कुछ लगेगा कि एक्सप्लेन करने लायक है, मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा। बाकी इट वुड बी ग्रेट अगर आप इस गूगल कोलैब फाइल को एक बार अपने मशीन पे चला के देखो तो आपका अंडरस्टैंडिंग और डेवलप होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको Optuna का जो पैकेज है उसको इंस्टॉल करना है using this command pip install Optuna, because by default ये आपको गूगल कोलैब में नहीं मिलेगा। उसके बाद आपको नेसेसरी लाइब्रेरीज इंपोर्ट करनी है ऑब्वियसली। उसके बाद हम जो डेटा सेट यूज़ कर रहे हैं इस पूरे डेमोन्स्ट्रेशन में वो है बहुत famous Indian diabetes data set, जो शायद आपने और बहुत जगहों पे देखा होगा। अ, ये डेटा सेट इसलिए यूज़ कर रहे हैं because, अ, इसमें रिजल्ट्स, अ, बहुत जल्दी अच्छे नहीं आते, इसमें थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, तो that is why ये डेटा सेट मैं यूज़ कर रहा हूँ। This is a classification data set. So यहाँ पर डेटा सेट को हमने लोड किया है। This is the data set. Data set में, uh, जल्दी से अगर मैं आपको बताऊँ तो एक प्रॉब्लम है, और वो प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे कुछ मिसिंग वैल्यूज़ हैं, और वो मिसिंग वैल्यूज़ जो हैं वो ज़ीरो से रिप्रेजेंटेड है, राइट। तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा कि जो जहाँ भी ज़ीरो दिखाई दे रहा है, आ, उनको हमें पहले एन पी डॉट नैन से रिप्लेस करना पड़ेगा और फिर उन नैन वैल्यूज़ को हमें इम्प्यूट करना पड़ेगा। तो इम्प्यूट करने के लिए फ़िलहाल अगेन मैंने ज़्यादा दिमाग नहीं लगाया, सिंपली मीन से रिप्लेस कर दिया है। तो ये जो पूरा कोड है ये एग्जैक्टली यही कर रहा है, ये आपका ज़ीरोस को नैन वैल्यू से रिप्लेस कर रहा है और फिर नैन वैल्यूज़ को मीन से रिप्लेस कर रहा है। सो ये पूरा कोड एग्जीक्यूट करने के बाद अब आपके डेटा सेट में कोई मिसिंग वैल्यूज़ नहीं है। अब हम क्या कर रहे हैं, एक्स और वाई को अलग कर रहे हैं, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट मार रहे हैं और, अ, स्केलिंग कर रहे हैं। स्केलिंग वैसे रिक्वायर्ड नहीं है उतना बिकॉज हम रैंडम फॉरेस्ट अप्लाई करने वाले हैं, तो वहाँ पे स्केलिंग उतना मैटर नहीं करता, बट अगेन कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्केलिंग का कोई नुकसान नहीं होता। और ये सब करने के बाद फिलहाल मेरे पास मेरा एक्स ट्रेन और एक्स टेस्ट आ चुका है। सो यू कैन सी मेरे एक्स ट्रेन में 537 रोज हैं, 8 कॉलम्स हैं, एंड मेरे एक्स टेस्ट में 231 रोज एंड 8 कॉलम्स हैं, ठीक है। So now we are ready to apply our algorithm. अब यहीं पर हम पूरा का पूरा Optuna का वर्कफ्लो लेके आएँगे, ठीक है। तो Optuna का जो वर्कफ्लो है उसमें आप जो सबसे पहली चीज़ करते हो वो ये है कि आप एक ऑब्जेक्टिव फंक्शन डिफाइन करते हो, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एग्जैक्टली यही काम किया है। यू कैन सी इस पूरे कोड में हमने एक ऑब्जेक्टिव फंक्शन डिफाइन किया है। इस ऑब्जेक्टिव फंक्शन के अंदर दो काम हो रहे हैं। पहला काम क्या हो रहा है कि हम हमारा हाइपर पैरामीटर सर्च स्पेस बना रहे हैं, ठीक है। सो मुझे पहले से पता है कि मुझे किन हाइपर पैरामीटर वैल्यूज़ को ट्यून करना है। सो, जैसा हमने डिस्कस किया था, हम एन एस्टिमेटर पे फोकस कर रहे हैं, हम मैक्स डेप्थ पे फोकस कर रहे हैं, और हम ऑलरेडी बता रहे हैं कि हम किस रेंज में एन एस्टिमेटर्स को खोज रहे हैं या एन एस्टिमेटर की बेस्ट वैल्यू को खोज रहे हैं। सो, हम 50 से लेके 200 के बीच में खोज रहे हैं। uh, हमारे डिस्कशन के हिसाब से हम 250 भी कर सकते हैं, बट अगेन जो कोड में लिखा हुआ है। और मैक्स डेप्थ में हम 3 से लेकर के 20 के बीच में वैल्यूज को खोज रहे हैं। तो ये मेरा सर्च स्पेस बन गया। बेसिकली इस पॉइंट पे हमने ये क्रिएट कर लिया, ये हमारा सर्च स्पेस था, ये बन चुका है। उसके बाद जो सेकंड चीज आप करते हो ऑब्जेक्टिव फंक्शन में, वो है बहुत सिंपल, ट्रेनिंग का वर्कफ्लो लिख देते हो। तो हमने क्या किया, यहाँ पर एक मॉडल क्रिएट किया जो कि एक रैंडम फॉरेस्ट क्लासिफायर मॉडल है, और यहाँ पर हमने एन एस्टिमेटर और मैक्स डेप्थ की वैल्यू प्रोवाइड कर दी, और वो वैल्यू आपको कहाँ से मिल रही है, यहाँ ऊपर से। ठीक है, अब यहाँ पर आपको एक दो नई चीज़ें दिखाई देंगी, जैसे कि ये ट्रायल क्या है और ये सजेस्ट इंटीजर फंक्शन क्या है। डोंट वरी, ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। फिलहाल बस ये समझो कि जब ये दोनों लाइंस ऑफ कोड एग्जीक्यूट होंगे तो आपको एक एन एस्टिमेटर वैल्यू मिलता है और एक मैक्स डेप्थ वैल्यू मिलता है। हम उन दो वैल्यूज को ले रहे हैं और उनकी हेल्प से एक मॉडल को डिफाइन कर रहे हैं, और वो जो मॉडल है उसको हम यूज करके इस लाइन में क्रॉस वैलिडेशन लगा करके ट्रेनिंग कर रहे हैं। क्रॉस वैलिडेशन लगाने का मतलब मल्टीपल टाइम्स ट्रेनिंग कर रहे हैं, और मल्टीपल टाइम ट्रेनिंग करने से मल्टीपल एक्यूरेसी स्कोर्स मिल रहे हैं। हम उन एक्यूरेसी स्कोर्स का एवरेज निकाल रहे हैं। You can see यहाँ पर मीन निकाल रहे हैं और वही मीन हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन रिटर्न कर रहा है। तो सिंपल शब्दों में ऑब्जेक्टिव फंक्शन के अंदर दो चीजें हुई, हमारा सर्च स्पेस डिफाइन हुआ और उस सर्च स्पेस के अंदर से हम हर बार एक एन एस्टिमेटर वैल्यू और एक मैक्स डेप्थ वैल्यू ले रहे हैं। उन वैल्यूज को यूज करके हम एक मॉडल डिफाइन कर रहे हैं, उस मॉडल से हम डेटा पे ट्रेनिंग कर रहे हैं और डेटा की ट्रेनिंग से जो एक्यूरेसी हमें मिल रहा है वो एक्यूरेसी हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन रिटर्न कर रहा है। यही चार पांच चीजें यहाँ पर हो रही हैं। ठीक है, तो ये सबसे पहला टास्क हमने अचीव कर लिया कि हमारे पास हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन है और अच्छे से काम कर रहा है। अब इसके बाद का कोड बहुत ही सिंपल है और सिर्फ दो लाइंस का कोड है। ठीक है, सो पहली लाइन जो है वो बहुत ही सिंपल है। इस लाइन में हम क्या कर रहे हैं कि हम एक नया स्टडी क्रिएट कर रहे हैं, एक नया एक्सपेरिमेंट क्रिएट कर रहे हैं। ठीक है, सो यहाँ पर हमने क्या किया, Optuna dot create study function को कॉल किया और यहाँ पे हम दो चीजें बता रहे हैं। पहला हम बता रहे हैं डायरेक्शन, और डायरेक्शन की वैल्यू है मैक्सिमाइज। मैक्सिमाइज क्यों है? बिकॉज हम एक्यूरेसी के ऊपर काम कर रहे हैं और हम एक्यूरेसी को बढ़ाना चाहते हैं। ठीक है, दैट इज वाई डायरेक्शन का वैल्यू मैक्सिमाइज है। मान लो अभी थोड़ी देर के लिए अगर हमने अपने ऑब्जेक्टिव फंक्शन में एक्यूरेसी के बदले लॉस को रखा होता, कोई भी loss, cross entropy loss, mean squared error, कुछ भी अगर लॉस होता, हम अगर लॉस को लेके चल रहे होते तो हम यहाँ पे डायरेक्शन मिनिमाइज करते, बिकॉज हम लॉस को हमेशा रिड्यूस करना चाहते हैं। ठीक है, तो ये डिपेंड करता है कि आप ऑब्जेक्टिव फंक्शन में किस मेट्रिक को लेके काम कर रहे हो। If it is loss then you minimize, if it is accuracy R two score you maximize. ठीक है, तो क्रिएट स्टडी को दो चीजें चाहिए होती हैं, पहला डायरेक्शन, वो हमने बता दिया, और सेकंड उसको एक सैम्पलर चाहिए होता है, ठीक है, जो उसको बताता है कि अगला कौन सा हाइपर पैरामीटर वैल्यू आपको चूज करना है। ठीक है, तो सैम्पलर में हमने TPE सैम्पलर को चूज किया, जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, ट्री पार्जन एस्टिमेटर सैम्पलर। ठीक है, तो ये सैम्पलर वैसे बाय डिफॉल्ट होता है, बट मैंने यहाँ पे अलग से लिख के दिखाया है कि this is the sampler that we are going to use. So इससे क्या होगा, automatically behind the scenes Bayesian search trigger हो जाएगा। ठीक है, तो इस लाइन की हेल्प से क्या हुआ कि मेरा स्टडी क्रिएट हो चुका है। ठीक है, अब बस मुझे क्या करना है, सारे के सारे ट्रायल्स रन करने हैं। तो उसके लिए आता है सेकेंड लाइन। सेकेंड लाइन में हमने क्या किया, जो हमारा स्टडी ऑब्जेक्ट हमने बनाया था ऊपर, उसके अंदर एक ऑप्टिमाइज फंक्शन होता है, हमने उसको कॉल कर दिया और उस ऑप्टिमाइज फंक्शन में हमने दो इनपुट्स दिए। पहला हमने उसको बता दिया कि हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या है, तो हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन ये है, तो मैंने ऑप्टिमाइज के अंदर अपना ऑब्जेक्टिव फंक्शन भेज दिया कि देखो भाई this is the process to calculate accuracy, करते रहना। और सेकंड मुझे ये बताना है कि मुझे कितने ट्रायल्स रन करने हैं मेरे स्टडी के अंदर, तो मैंने बोला मुझे 50 ट्रायल्स रन करने हैं। ठीक है, तो पूरा फ्लो कैसा है मैं आपको एक बार लिख के समझाता हूँ कि आपने एक ऑब्जेक्टिव फंक्शन डिफाइन कर रखा है जिसमें जैसे ही आप हाइपर पैरामीटर की वैल्यू भेजते हो ये ऑब्जेक्टिव फंक्शन आपको एक्यूरेसी निकाल के दे देता है, ये आपने बना के रख लिया। सेकंड, आपने एक स्टडी क्रिएट कर ली और अब उस स्टडी को आप यूज कर रहे हो to create multiple trials. How many trials? 50 trials. And during each trial आप बता दे रहे हो कि this is the objective function, इसमें आप हाइपर पैरामीटर वैल्यू भेजते जाओ और आपको एक्यूरेसी मिलते जाएगी। ठीक है, अब सवाल आता है कि अगली हाइपर पैरामीटर वैल्यू कौन सी होनी चाहिए, तो ये कौन डिसाइड करेगा? ये डिसाइड करेगा आपका सैम्पलर। टीपी सैम्पलर का काम है पास्ट डेटा के बेसिस पे ये डिसाइड करना कि नेक्स्ट कौन सी हाइपर पैरामीटर वैल्यू मुझे ट्राई आउट करनी है। ठीक है, सो होता क्या है कि जैसे ही आप इस लाइन को ट्रिगर करते हो ये ऑब्जेक्टिव फंक्शन ट्रिगर हो जाता है और इस ऑब्जेक्टिव फंक्शन को एक ट्रायल ऑब्जेक्ट मिलता है। ठीक है, और इस ट्रायल ऑब्जेक्ट के अंदर ही वो पूरा इंटेलिजेंस छुपा हुआ है जो उसको हेल्प करता है ये बताने में कि नेक्स्ट कौन सा हाइपर पैरामीटर वैल्यू चूज करना चाहिए। तो ये जो यहाँ पर ट्रायल डॉट सजेस्ट इंट है, यही वो एग्जैक्ट मेथड है जो बता रहा है कि मैक्स डेप्थ का कौन सा अगला वैल्यू चूज करना चाहिए based on past data. Similarly trial dot suggest int का ये जो मेथड है ये मुझे बता रहा है कि, अ, एन एस्टिमेटर का कौन सा वैल्यू ट्राई आउट करना चाहिए बेस्ड ऑन प्रीवियस डेटा। तो this is the entire flow. We have an objective function, we have a study, वो स्टडी की हेल्प से we are executing multiple trials, ड्यूरिंग ईच ट्रायल हम ऑब्जेक्टिव फंक्शन को कॉल कर रहे हैं और ऑब्जेक्टिव फंक्शन में हम एक ट्रायल ऑब्जेक्ट भेज रहे हैं। उस ट्रायल ऑब्जेक्ट के अंदर ये इंटेलिजेंस छुपा हुआ है कि वो ऑटोमेटिकली डिसाइड कर सकता है कि नेक्स्ट कौन सा हाइपर पैरामीटर वैल्यू मुझे चूज करना चाहिए। वो चूज करता है, उस नई हाइपर पैरामीटर वैल्यू की हेल्प से एक नया रैंडम फॉरेस्ट तैयार होता है। उस रैंडम फॉरेस्ट को हम डेटा पे ट्रेन करते हैं, फिर से मुझे एक्यूरेसी मिलती है और वो एक्यूरेसी हम आगे कहीं पर भेजते हैं और वहाँ पे फिर से नया डेटा के बेसिस पे फिर से डिसीजन मेकिंग होता है कि नेक्स्ट कौन सा हाइपर पैरामीटर वैल्यू यूज होना चाहिए ड्यूरिंग द नेक्स्ट ट्रायल। और ये पूरा प्रोसेस आइटरेशन में होता है 50 टाइम्स, और 50 टाइम्स के बाद आपको आपकी बेस्ट हाइपर पैरामीटर वैल्यू और बेस्ट एक्यूरेसी वैल्यू मिल जाती है। This is how this entire thing is working, just 2 lines of code and 1 objective function definition, that's it, nothing else. ठीक है, सो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जब आप इस कोड को रन करते हो तो बिहाइंड द सीन्स क्या हो रहा है। ये देखो, a new study object is created in memory with name, no name, something ID. आप चाहो तो एक नाम दे सकते हो, ठीक है, वो आपके ऊपर है, मैंने नाम नहीं दिया। अब देखो यहाँ से ट्रायल स्टार्ट हुए, this is trial 0। Trial 0 में उसने एन एस्टिमेटर की कौन सी वैल्यू ट्राई की, 69, और मैक्स डेप्थ की कौन सी वैल्यू ट्राई की, 8। बाय द वे हम 50 का स्टेप नहीं ले रहे हैं एन एस्टिमेटर में, 50, 100, 150, 200 ऐसे नहीं कर रहे, हम हर वैल्यू को ट्राई आउट कर रहे हैं। 51 को भी कर रहे हैं, 52 को भी कर रहे हैं, 65 को भी कर रहे हैं, 66 को भी कर रहे हैं। तो उसने सबसे पहले चूज किया 69 को और मैक्स डेप्थ 8 को। तो बेसिकली उसने समवेयर इस जगह पे, यहाँ पे अगर मैं 7 8 कर दूं, 6 7 8 कर दूं, तो उसने कोई यहाँ की वैल्यू चूज की, इधर की वैल्यू, ठीक है, उसकी वजह से उसको एक्यूरेसी मिला 77 का, ठीक है। उसके बाद सैम्पलर ने उसको बोला कि नेक्स्ट भाई तुम ट्राई करो 122 और 20 को, तो फिर वो यहाँ चला गया, 20 22 कहीं यहाँ पर होगा, तो उसने यहाँ की वैल्यू ट्राई आउट की। फिर अगला उसको बोला गया कि 144 और 15 को ट्राई करो, तो 144 और 15 कहीं यहाँ पर होगा, ठीक है। फिर उसको बोला गया कि 197 और 9 ट्राई करो, तो 197 शायद कहीं यहाँ पर होगा और 9 यहाँ पे होगा। इस तरीके से हम उसको सर्च स्पेस में अलग-अलग कॉम्बिनेशंस में ट्रायल्स करवा रहे हैं और डेटा कलेक्ट करते जा रहे हैं कि एक्यूरेसी कितना मिल रहा है, एक्यूरेसी कितना मिल रहा है। और फिर ये जो डेटा कलेक्ट होते जा रहा है इसके बेसिस पे इंटेलिजेंट डिसीजन मेकिंग होते जा रही है कि अगला फिर कौन सा रीजन हमें ट्राई आउट करना चाहिए। तो जब आप इस तरह के खूब सारे पॉइंट्स प्लॉट करते जाओगे और आपको साथ ही साथ एक्यूरेसी का भी वैल्यू मिलता जाएगा, तो आपको समझ में आने लग जाएगा कि इस पूरे सर्च स्पेस में सबसे प्रॉमिसिंग रीजन्स कौन से हैं। मैं आपको थोड़ी देर में दिखाऊंगा ये ग्राफ के थ्रू कि सबसे प्रॉमिसिंग रीजन्स कौन से हैं, और फिर जहां पे सबसे प्रॉमिसिंग रीजन दिखाई देगा वहीं पर आप बाकी का सर्च कंडक्ट करोगे। तो this is the intelligence of Bayesian optimization जो बिहाइंड द सीन्स चल रहा है। और ऐसा हमने 50 टाइम्स किया और 50 टाइम्स के बाद ये स्टडी शट डाउन हो गई। और अब मेरे पास स्टडी के अंदर इंफॉर्मेशन है बेस्ट ट्रायल का, और बेस्ट ट्रायल के अंदर इंफॉर्मेशन है वैल्यू का।
ठीक है, वैल्यू मतलब एक्यूरेसी की मैक्सिमम कौन सी वैल्यू फाइनली मुझे मिली। और सिमिलरली बेस्ट ट्रायल के अंदर ये इंफॉर्मेशन है कि बेस्ट पैरामीटर्स कौन से हैं। ठीक है, तो जब मैंने इनको रन किया तो this is the result that I am getting. After 50 trials the best accuracy that I am able to achieve is 78%। और ये ट्रेनिंग डेटा के ऊपर है बाय the way. और जो बेस्ट हाइपर पैरामीटर वैल्यूज है वो है 115 for N estimator and 18 for max depth. ठीक है, अब हम क्या कर रहे हैं, हम एक कंप्लीटली नया रैंडम फॉरेस्ट क्लासीफायर बना रहे हैं जहां पे हम एन एस्टिमेटर का वैल्यू 115 रख रहे हैं, मैक्स डेप्थ का वैल्यू 18 रख रहे हैं और डेटा के ऊपर फिर से ट्रेन कर रहे हैं because this is going to be the best model. और फिर हम ट्रेनिंग कर रहे हैं और टेस्ट डेटा के ऊपर एक्यूरेसी निकाल रहे हैं and you can see this is the accuracy that we are getting on test data, that is 75%, which is actually good, अच्छा है। ठीक है, थोड़ा और मेहनत करेंगे अगर, अगर हम लोग प्री प्रोसेसिंग में, इम्प्यूटेशन में, तो we can get better results, but फिलहाल it is a good starting point. ठीक है, so this is how, uh, Optuna works. बहुत सिंपल है, जो भी मेन, uh, चीज़ हो रही है वो बस इस ऑब्जेक्टिव फंक्शन की हो रही है, uh, इस ऑब्जेक्टिव फंक्शन के अंदर हो रही है कि आप यहाँ पे सर्च स्पेस कैसा डिफाइन कर रहे हो और उसके बाद यहाँ की आपकी सेटिंग क्या है। That's it, very very simple. एक बार आप इसको खुद से चला के देख लोगे किसी भी डेटा सेट के ऊपर, ट्रस्ट मी आपको बिल्कुल भी एलियन नहीं लगेगा। ठीक है, so now that we know the basic workflow कि Optuna कैसे काम करता है, अब मैं आपको इसके कुछ और तगड़े फीचर्स बताता हूँ जो आपको बहुत हेल्प करेंगे। सो गाइज, एक बहुत बढ़िया फीचर Optuna का ये है कि यहाँ पर सिर्फ एक ही सैम्पलर नहीं है, यहाँ पर मल्टीपल सैम्पलर्स हैं। सो, अभी तक हमने जो सैम्पलर यूज़ किया वो था TPE, जो बेजियन सर्च या फिर Bayesian Optimization करके देता है। बट अगर आप चाहो तो आप डिफरेंट ऑप्टिमाइजर्स यूज़ कर सकते हो, I am sorry, different samplers use कर सकते हो। सो, यहाँ पर आपके पास एक सैम्पलर होता है जिसकी हेल्प से आप रैंडम सर्च भी कर सकते हो, और आपके पास एक सैम्पलर होता है जिसकी हेल्प से आप ग्रिड सर्च भी कर सकते हो, और इसके अलावा भी और बहुत सारे मल्टीपल सैम्पलर्स आर अवेलेबल। तो मैं आपको क्विकली दिखाता हूँ कि कैसे आप Optuna की हेल्प से रैंडम सर्च और ग्रिड सर्च कर सकते हो। सो, आपको ये दोनों करने के लिए साइकिट-लर्न की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो, करना कुछ नहीं है, वापस आपको अपना ऑब्जेक्टिव फंक्शन डिफाइन करना है, because इसके बिना तो काम नहीं होता। ऑब्जेक्टिव फंक्शन बिल्कुल सेम है जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया था। उसके बाद यहाँ पे बस आपको एक छोटा सा चेंज करना है। सैम्पलर में आप Optuna डॉट सैम्पलर से रैंडम सैम्पलर ऑब्जेक्ट, अ, क्लास को कॉल करते हो, ठीक है, और इससे आपको आपका रैंडम सैम्पलर ऑब्जेक्ट मिल जाता है। और यहाँ पे भी आप अपना ऑब्जेक्टिव बोल रहे हो और बोल रहे हो कि 50 ट्रायल्स रन करो। तो अब क्या होगा कि बिहाइंड द सीन्स आप रैंडमली पैरामीटर कॉम्बिनेशंस ट्राई आउट करोगे। कितनी बार? पचास बार। और उन पचास बार ट्रायल्स रन करने के बाद जो भी आपको बेस्ट वैल्यूज़ मिलेंगी वही आपकी बेस्ट हाइपर पैरामीटर वैल्यू बन जाएगी। सो, इसको मैंने पचास बार रन किया एंड एवरीथिंग is random, ठीक है। और उसके बाद जो बेस्ट वैल्यूज़ आई हैं वो आपकी ये आई है, ठीक है, एक सौ पंद्रह और अट्ठारह, ये बेस्ट वैल्यू आपको दे रहा है। और फिर हमने एक नया रैंडम फॉरेस्ट फिर से क्रिएट किया विथ दीज पैरामीटर वैल्यूज़, उसके ऊपर मॉडल को ट्रेन किया और एक्यूरेसी निकाला, and the accuracy is coming out to be point seven five, which is actually close to जो थोड़ी देर पहले हमें बेजियन सर्च से मिला। बट अगेन छोटा डेटा सेट है, ज़्यादा हमने मेहनत नहीं की इसलिए आसपास आ रहा है, बट जनरली अच्छे डेटा सेट्स पे आपको डिफरेंस दिखाई दे जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं आपको क्विकली दिखाता हूँ कि ग्रिड सर्च कैसे करते हैं। ग्रिड सर्च में आप क्या करते हो, आप पहले अपना सर्च स्पेस एक्सप्लिसिटली डिफाइन करते हो ऑब्जेक्टिव फंक्शन के बाहर। तो मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया कि एन एस्टिमेटर की ये वैल्यूज आपको ट्राई आउट करनी है, पचास, सौ, एक सौ पचास, दो सौ, और मैक्स डेप्थ की आपको ये वैल्यूज ट्राई आउट करनी है पाँच, दस, पंद्रह और बीस, ठीक है। Because इसमें हम इतने ज़्यादा वैल्यूज ट्राई आउट नहीं कर सकते because this is grid search. So हम टोटल कितने ट्रायल्स रन करेंगे, यहाँ पे फोर और यहाँ पे फोर, तो टोटल हम सिक्सटीन ट्रायल्स रन करने वाले हैं। तो हमने कुछ नहीं किया, फिर यहाँ पे Optuna डॉट क्रिएट स्टडी में सैम्पलर में हमने ग्रिड सैम्पलर को कॉल किया और ग्रिड सैम्पलर में हमने अपना कस्टम सर्च स्पेस भेज दिया। अब यहाँ पे बिहाइंड द सीन कुछ बेजियन सर्च नहीं लग रहा, we are going to try out each and every possible combination between these two hyper parameters and you can see जब ये रन हुआ टोटल सिक्सटीन ट्रायल्स रन हुए जीरो से फिफ्टीन, और उसके बाद जो भी हमारा बेस्ट रिजल्ट था वो ये है। And you can see results उतने अच्छे नहीं है जितना पिछली बार आ रहे थे, और सेवेंटी फोर का हमारा एक्यूरेसी आ रहा है, ठीक है। सो नटशेल में हमने ये सीखा कि Optuna आपको फ्लेक्सिबिलिटी दे रहा है, अगर आप चाहो तो आप बेजियन सर्च भी कर सकते हो और अगर आप चाहो तो आप रैंडम सर्च, ग्रिड सर्च भी चला सकते हो। ये पूरी फ्लेक्सिबिलिटी आपके पास है। तो this is one of the better features of Optuna. So guys, अगला जो बहुत किकैस फीचर है Optuna का वो है विजुअलाइजेशंस। सो Optuna आपको ये फीचर प्रोवाइड करता है कि आप एक बार जब अपना hyper para, hyper parameter tuning, uh, process complete कर लेते हो, उसके बाद आप बहुत तरीके के ग्राफ्स प्लॉट करके समझ सकते हो कि पूरा का पूरा जो ऑप्टिमाइजेशन हुआ है उसमें एग्जैक्टली बिहाइंड द सीन्स क्या चल रहा था। Let me show you. So अभी मैंने क्या किया है, दोबारा से, अ, Bayesian Optimization लगा करके, अ, हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग की है, मतलब मैंने TPE सैम्पलर यूज़ किया। और अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे पास क्या-क्या विजुअलाइजेशन ऑप्शंस अवेलेबल है। तो आपको उसके लिए सबसे पहले Optuna डॉट विजुअलाइजेशन में जाना है और वहाँ से ये विजुअलाइजेशंस को इंपोर्ट कर लेना है, ठीक है। और एक एक करके अब मैं आपको सारे, अ, विजुअलाइजेशंस दिखाता हूँ।
सबसे पहला जो विजुअलाइजेशन है, इसको बोला जाता है ऑप्टिमाइजेशन हिस्ट्री प्लॉट, ठीक है। इसमें आप क्या कर सकते हो कि आप एक ग्राफ प्लॉट करके देख सकते हो between the trial number and the objective value that you are getting. So basically trial number versus accuracy value का ये ग्राफ है। एंड यू कैन सी कि जैसे जैसे ट्रायल्स बढ़ रहे हैं स्टेडिली आपका जो एक्यूरेसी वैल्यू है वो भी बढ़ता जा रहा है। बट आप देखोगे कि थर्टी फर्स्ट ट्रायल के बाद आपका एक्यूरेसी वैल्यू इंप्रूव नहीं कर रहा। तो इससे आपको आइडिया लग सकता है और आप अपना ट्रायल को प्लान कर सकते हो पहले से कि कितने ट्रायल्स आपके होने चाहिए, ठीक है। तो this is a very good plot that you can use. Next is parallel coordinate plot. ये भी एक बहुत फेमस टाइप ऑफ प्लॉट है। ये अगर आपने कभी एम एल फ्लो यूज़ किया होगा तो वहाँ पे भी ये प्लॉट काफ़ी यूज़ होता है। तो this plot helps you understand the relationship between accuracy, max depth and estimator. So यहाँ पर यू कैन सी कि uh, तीन वर्टिकल लाइंस हैं। पहली वर्टिकल लाइन आपकी ऑब्जेक्टिव वैल्यू रिप्रेजेंट कर रहा है, एक्यूरेसी को रिप्रेजेंट कर रहा है। दूसरी लाइन आपको मैक्स डेप्थ की वैल्यू बता रहा है, तीसरी लाइन आपको एन एस्टिमेटर की वैल्यू बता रहा है। एंड यू कैन सी ये जो लाइंस हैं ये आपके ट्रायल्स हैं और लाइन का colour represents the objective value. तो यू कैन सी कि ज़्यादा नंबर ऑफ लाइंस अगर आप देखो तो मैक्स डेप्थ में 12 से 20 के बीच में है, तो इट शोज कि this is the hotspot जहाँ पे ज़्यादा ट्रायल्स कंडक्ट हुए। ज़्यादा ट्रायल्स कंडक्ट हुए मतलब Bayesian Optimization को लगा कि this is a promising region in max depth. Similarly अगर आप बात करो एन एस्टिमेटर्स की तो 100 से 160 के बीच में ज़्यादा ट्रायल्स कंडक्ट हुए, विच अगेन शोज यू कि this is the promising region अगर आप एन एस्टिमेटर्स की बात कर रहे हो, ठीक है। uh, इसके बाद आता है slice plot. Slice plot is basically आप इंडिविजुअली प्लॉट करके देखते हो हर हाइपर पैरामीटर को ऑब्जेक्टिव वैल्यू के साथ। So this is a plot of max depth versus objective value. Again it shows कि आपका 15 से 20 के बीच में खूब सारे ट्रायल्स कंडक्ट हुए हैं और ये है N estimator versus objective value, which again shows कि 100 से 150 के बीच में most of the trials were conducted, ठीक है। uh, उसके बाद एक बहुत इंटरेस्टिंग प्लॉट है। So this is the plot जो कि एक कॉन्टूर प्लॉट है जहाँ पे एक्स एक्सिस पे मैक्स डेप्थ है, वाई एक्सिस पे एन एस्टिमेटर वैल्यू है और ये आपको एक सरफेस जो दिखाई दे रहा है ये सरफेस आपको बता रहा है ऑब्जेक्टिव वैल्यू या एक्यूरेसी का वैल्यू। जितना ज़्यादा डेंस ब्लू कलर है उतनी ज़्यादा एक्यूरेसी वैल्यू है। तो इससे आप वो रीजन्स आइडेंटिफाई कर सकते हो जहाँ पर आपको हाईएस्ट हाईएस्ट एक्यूरेसी मिलेगी। तो यू कैन सी यहाँ पे ये जो रीजन है, माय बैड, सो हम वापस जाते हैं, ये जो रीजन है यहाँ पे आपको सबसे बेस्ट ऑब्जेक्टिव वैल्यू या फिर एक्यूरेसी वैल्यू मिल रही है। तो ये ग्राफ देख करके मैं तुरंत समझ सकता हूँ कि what are those hotspots in my search space, ठीक है। तो इसी ग्राफ की मैं बात कर रहा था थोड़ी देर पहले कि आ, हो सकता है शुरू में उसने यहाँ पे ट्राई किया हो, फिर यहाँ पे ट्राई किया हो, और ऐसे करते करते फिर वो समझ गया कि यहाँ पे आपका ज़्यादा हायर एक्यूरेसी गेन करने का चांस है। तो that is why you would see कि ज़्यादा नंबर ऑफ ट्रायल्स फिर इस रीजन में कंडक्ट किए गए, because Bayesian optimization is intelligent. यहाँ वाले ट्रायल्स उसने करने छोड़ दिए और यहाँ पे उसने अपना पूरा का पूरा एनर्जी लगाया। ठीक है, तो ये भी एक बहुत इंटरेस्टिंग प्लॉट है। And lastly it gives you a importance plot, जहाँ पे आपको वो बता देता है कि आपके कौन से hyper parameters are more important. तो based on the optimization process it seems कि करंट डेटा सेट के ऊपर, uh, max depth is a more important hyperparameter, around 85% उसका इंपॉर्टेंस है in comparison to N estimator जिसका 15% इंपॉर्टेंस है। तो ये भी एक बहुत इंटरेस्टिंग प्लॉट है जो आपको बताता है कि आपके अलग-अलग हाइपर पैरामीटर्स का इंपॉर्टेंस क्या है। तो this is a very good feature of, uh, Optuna, because आपको not only वो चीज़ें करके दे रहा है but at the same time आपको बहुत प्यारे तरीके से ग्राफ्स की हेल्प से पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन, uh, कंज्यूम कर, कंज्यूम करने में हेल्प कर रहा है। Uh, so this is one cool feature जो मुझे बाकी लाइब्रेरीज में दिखाई नहीं दिया। सो, अब मैं बताता हूँ आपको मेरा पर्सनल फेवरेट फीचर जो मुझे Optuna में लगता है, और उस फीचर का नाम है define by run. It's a beautiful feature जिसकी हेल्प से आप डायनामिक सर्च स्पेसेस क्रिएट कर सकते हो। अब ये पूरी बात समझाने के लिए मैं एक एग्जाम्पल का हेल्प लूँगा। सो, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि हम एक डेटा सेट के ऊपर काम कर रहे हैं और उस डेटा सेट के ऊपर हमें रैंडम फॉरेस्ट अप्लाई करना है और फिर मुझे रैंडम फॉरेस्ट की हाइपर पैरामीटर की बेस्ट वैल्यूज चाहिए जिसके लिए मैं Optuna को यूज़ कर रहा हूँ, राइट। बट ये डिसीजन मैंने कैसे लिया कि इस डेटा सेट के ऊपर रैंडम फॉरेस्ट ही बेस्ट परफॉर्म करेगा, राइट। कभी भी आप किसी भी डेटा सेट के ऊपर जब Machine Learning अप्लाई करते हो तो आपको पहले से पता नहीं होता है कि कौन सा एल्गोरिदम अच्छा परफॉर्म करेगा, लॉजिस्टिक रिग्रेशन अच्छा परफॉर्म करेगा, एसवीएम अच्छा परफॉर्म करेगा, या रैंडम फॉरेस्ट अच्छा परफॉर्म करेगा, या एक्सजी बूस्ट अच्छा परफॉर्म करेगा। You don't know that, right. तो आइडियली आपको क्या करना पड़ता है कि आपको अपने डेटा सेट के ऊपर सारे मॉडल्स, सारे Machine Learning एल्गोरिदम्स चलाने पड़ते हैं और फिर जो आपको बेस्ट रिजल्ट देता है उसको आप चूज करते हो, राइट। अब प्रॉब्लम क्या है कि आपको इस प्रोसेस में let's say अगर आप चार Machine Learning algorithms try out कर रहे हो तो आपको चार बार Hyperparameter Tuning करना पड़ेगा, राइट। एक बार आप करोगे रैंडम फॉरेस्ट के लिए, फिर एक बार आप एक्सजी बूस्ट के लिए, एक बार एसवीएम के लिए, एक बार लॉजिस्टिक रिग्रेशन के लिए। Now that is a problem. चार बार, अ, Hyperparameter tuning करना will take a lot of time. What if मैं सिर्फ एक बार हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग करूँ और उससे मुझे ये भी पता चल जाए कि which algorithm is the best, और नॉट ओनली दैट, मुझे ये भी पता चल जाए कि उस एल्गोरिदम के बेस्ट हाइपर पैरामीटर वैल्यूज क्या है। ये मुझे सॉल्व करके देता है Optuna. कैसे? By creating dynamic search spaces. So हम क्या करते हैं Optuna में कि हम एल्गोरिदम कौन सा यूज करना है इसको भी एक हाइपर पैरामीटर की तरह ट्यून करते हैं। समझना इस बात को, हमें एल्गोरिदम कौन सा यूज करना है वो भी एक हाइपर पैरामीटर बन जाता है। So what I will do is I will create a hyperparameter by the name of algo, और इसमें मैं चार ऑप्शंस दे दूंगा, S V M, X G boost, random forest and logistic regression. अब ये एक हाइपर पैरामीटर है, ठीक है। और नॉट ओनली दैट, अब मैं बेस्ड ऑन कौन सा एल्गोरिदम सेलेक्ट हुआ है उसके बेसिस पे I can create different search spaces. जैसे अगर मान लो एल्गोरिदम की वैल्यू एस वी एम हुई तो मैं एस वी एम का खुद का अलग सर्च स्पेस बनाऊंगा, ठीक है। अगर एक्स जी बूस्ट सेलेक्ट हुआ तो एक्स जी बूस्ट का खुद का सर्च स्पेस होगा, रैंडम फॉरेस्ट हुआ तो उसका खुद का सर्च स्पेस होगा, लॉजिस्टिक रिग्रेशन हुआ तो उसका खुद का सर्च स्पेस होगा। और कौन सा सर्च स्पेस सेलेक्ट करना है वो इस बात से डिसाइड होगा कि एल्गोरिदम की वैल्यू क्या डिसाइड हुई है। अगर एस वी एम डिसाइड हुई है तो हम सर्च स्पेस वन में जाएंगे और वहां से वैल्यूज निकालेंगे। अगर एक्स जी बूस्ट डिसाइड हुई है तो हम सर्च स्पेस टू में जाएंगे और वहां से वैल्यूज निकालेंगे। तो इन अ वे ये एक डायनामिक सर्च स्पेस है जहां पे कौन सा हाइपर पैरामीटर ट्यून करना है ये इस बात से डिपेंड, इस बात पे डिपेंड कर रहा है कि एल्गोरिदम हाइपर पैरामीटर की वैल्यू क्या है, ठीक है। अब ये बात अगर आपको इस पॉइंट पे समझ नहीं आ रही है तो डोंट वरी, मैं आपको कोड के थ्रू ये बात समझाता हूँ। हम क्या करना चाहते हैं कि सेम डेटा सेट के ऊपर तीन अलग एल्गोरिदम्स को ट्राई आउट करना चाहते हैं और बेस्ट एल्गोरिदम को फाइंड आउट करना चाहते हैं। नॉट ओनली दैट, हम उस बेस्ट एल्गोरिदम के भी बेस्ट हाइपर पैरामीटर्स को खोजना चाहते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें अपना ऑब्जेक्टिव फंक्शन बनाना पड़ेगा सबसे पहले, और इस बार हमारा जो ऑब्जेक्टिव फंक्शन बनेगा उसमें हम डायनामिक सर्च स्पेसेस यूज करेंगे। कैसे, ध्यान देना। सबसे पहले मैं एक हाइपर पैरामीटर बना रहा हूं जिसका नाम है क्लासिफायर नेम, और क्लासिफायर नेम इन तीनों में से कोई एक हो सकता है।
कौन सा होगा ये हमारा Optuna डिसाइड करेगा, उसके अंदर का सैम्पलर डिसाइड करेगा, ठीक है, कि अगले ट्रायल में मैं एसवीएम को यूज करने वाला हूँ या मैं ग्रेडियंट बूस्टिंग को यूज करने वाला हूँ या फिर मैं रैंडम फॉरेस्ट को यूज करने वाला हूँ। ये डिसीजन मेकिंग TPE सैम्पलर का है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, जैसे ही क्लासिफायर सेलेक्ट हुआ, जैसे ही TPE सैम्पलर ने बोला कि देखो I am going to use this particular algorithm in the next trial, जैसे ही मुझे वो इंफॉर्मेशन मिला, यहाँ पे मैंने एक if else लगा दिया। मैं बोल रहा हूं कि अगर क्लासिफायर एसवीएम है तो आगे के हाइपर पैरामीटर्स ये होंगे, और यहाँ पे मैंने कौन से हाइपर पैरामीटर्स डाल दिए जो एसवीएम स्पेसिफिक हैं, ठीक है। तो सी का वैल्यू यहाँ से सेलेक्ट हो रहा है, कर्नल का वैल्यू यहाँ से सेलेक्ट हो रहा है, गामा का वैल्यू यहाँ से सेलेक्ट हो रहा है, ठीक है। और जैसे ये तीन वैल्यूज निकल के आ रही हैं तो मैं एक नया मॉडल बना रहा हूँ जो कि एक एसवीएम मॉडल है, ठीक है। ऑल्सो ये जो सी, कर्नल और गामा सेलेक्ट हो रहे हैं, ये भी कौन सेलेक्ट कर रहा है, ये भी TPE सैम्पलर ही सेलेक्ट कर रहा है, ठीक है। फिर यहाँ पे मैंने एक एलिफ लगा दिया कि अगर क्लासिफायर रैंडम फॉरेस्ट है तो फिर आगे के जो आपके हाइपर पैरामीटर्स हैं वो इन चारों में से कोई एक हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एन एस्टिमेटर डाल दिया, मैक्स स्टेप डाल दिया, और उसके अलावा मैंने और भी कुछ हाइपर पैरामीटर्स डाल दिए, ठीक है। और यहाँ पे जो मॉडल बन रहा है वो एक रैंडम फॉरेस्ट मॉडल बन रहा है। और फिर एक लास्ट कंडीशन मैंने लगा दी कि अगर ग्रेडियंट बूस्टिंग है तो फिर ये हाइपर पैरामीटर सेलेक्ट होंगे, और यहाँ पे जो मॉडल बन रहा है वो ग्रेडियंट बूस्टिंग का मॉडल बन रहा है। तो ये if else पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है। और जैसे ही हम बाहर आ रहे हैं, अब हम जो भी मॉडल है, एसवीएम है, रैंडम फॉरेस्ट है, ग्रेडियंट बूस्टिंग है, डज not matter, हम उस मॉडल को डेटा पे ट्रेन कर रहे हैं with the help of cross validation, और जो भी मीन एक्यूरेसी स्कोर है वो हम रिटर्न कर रहे हैं। तो this is the beauty of define by run, ठीक है। अब देखो मैं क्या कर रहा हूँ, आगे का कोड बिल्कुल सिंपल है। मैं Optuna डॉट क्रिएट स्टडी को यूज करके एक नया स्टडी क्रिएट कर रहा हूँ। डायरेक्शन मैक्सिमाइज है because अभी भी हम एक्यूरेसी के पीछे पड़े हैं, और यहाँ पे डिफॉल्ट सैम्पलर TPE सैम्पलर है, मैंने लिखा नहीं है, मतलब TPE सैम्पलर यूज होगा। और यहाँ पे हम ऑप्टिमाइज को कॉल कर रहे हैं, ऑब्जेक्टिव फंक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं, और नंबर ऑफ ट्रायल्स मैंने इस बार बढ़ा दिए, हंड्रेड कर दिया। और इस कोड को जैसे ही रन किया, हंड्रेड टाइम्स हंड्रेड ट्रायल्स रन हुए, और you can see her trial में पहले से डिपेंड कर रहा है कि रैंडम फॉरेस्ट मॉडल ट्रेन होगा या एसवीएम ट्रेन होगा या फिर ग्रेडियंट बूस्टिंग ट्रेन होगा। अगर एसवीएम ट्रेन हो रहा है तो SVM specific hyper parameters use होंगे, रैंडम फॉरेस्ट यूज हो रहा है तो random forest specific hyper hyper parameters use होंगे, ग्रेडियंट बूस्टिंग यूज हो रहा है तो gradient boosting specific hyper parameters use होंगे। और फाइनली जब हमने ये पूरा प्रोसेस कर लिया तो मैं गया बेस्ट ट्रायल डॉट पैरम्स के पास, and you can see these are the best पैरामीटर वैल्यूज। तो you can see जो बेस्ट एल्गोरिदम निकल के आया है वो है एस वी एम, और फिर एस वी एम के जो हाइपर पैरामीटर्स हैं उनका भी बेस्ट वैल्यू मुझे मिल गया है। सी का वैल्यू आया है पॉइंट वन टू, कर्नल आया है लीनियर, एंड गामा का वैल्यू आया है स्केल। और जो बेस्ट एक्यूरेसी मैं रिसीव गेन कर पाया हूँ वो है seventy eight point nine five. If you remember random forest से एक्यूरेसी 78 आ रहा था, we are able to achieve almost 79% accuracy. ठीक है, यहाँ पर एक और फीचर होता है, आप स्टडी के अंदर सारी की सारी जो भी स्टडीज हुई हैं, अ, सारी की सारी जो भी ट्रायल्स हुए हैं, 100 ट्रायल्स, उनको एक डेटा फ्रेम के फॉर्म में प्रिंट कर सकते हो। तो you can see मैंने प्रिंट किया है, तो यहाँ पे हर ट्रायल का नंबर है, उसका एक्यूरेसी वैल्यू है, वो ट्रायल कब स्टार्ट हुआ, कब खत्म हुआ, कितना टाइम लिया, और उस ट्रायल में कौन-कौन से हाइपर पैरामीटर्स थे, इन सब का वैल्यू दिया हुआ है। अब इस ट्रायल की ब्यूटी, अ, इस डेटा फ्रेम की ब्यूटी क्या है कि आप यहाँ पर, अ, इस पर्टिकुलर कॉलम को पकड़ के, पैरम्स डॉट क्लासिफायर कॉलम को पकड़ के ये फाइंड आउट कर सकते हो कि हर एल्गोरिदम कितनी बार रन हुआ। 100 ट्रायल्स थे, उनमें से कितने ट्रायल्स में एस वी एम रन हुआ, कितने ट्रायल्स में ग्रेडियंट बूस्टिंग रन हुआ, कितने ट्रायल्स में रैंडम फॉरेस्ट रन हुआ। एंड you can see कि आउट ऑफ 100 ट्रायल्स 80 ट्रायल्स में सिर्फ एस वी एम के ऊपर ट्रेनिंग हुई है, 10 बार ग्रेडियंट बूस्टिंग, 10 बार रैंडम फॉरेस्ट। दिस मीन्स कि शुरू में ही हमारा जो Bayesian Optimization है, Optuna है, वो समझ गया कि out of these 3 algorithms S V M is giving better results, और उसने फिर अपनी सारी एनर्जी किसके ऊपर फोकस की, एस वी एम के ऊपर और एस वी एम के हाइपर पैरामीटर्स को ट्यून करने के ऊपर। ठीक है, not only that, what, what you can do is कि आप एक्यूरेसी वैल्यू का भी मीन निकाल करके ये फिगर आउट कर सकते हो कि ऑन एन एवरेज हर एल्गोरिदम का एवरेज एक्यूरेसी कितना था। सो ग्रेडियंट बूस्टिंग का average accuracy was 73%, random forest का accuracy was 76% and S V M का एक्यूरेसी वाज 77.49%। तो यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है कि on an average S V M is performing better than other two algorithms. So this is like the most beautiful feature of Optuna in my opinion, जहां पर आप इस तरीके से dynamic hyper parameter search spaces create कर सकते हो और एक एल्गोरिदम को हाइपर पैरामीटर ट्यून करने के बदले कितने भी हाइपर पैरामीटर्स को साथ में, अ, कितने भी एल्गोरिदम्स को साथ में, अ, आप ऑप्टिमाइज कर सकते हो। So this is a very very powerful feature जो I am very sure आप फ्यूचर में किसी ना किसी प्रोजेक्ट में यूज करोगे। सो ये तीन चार, अ, मेन फीचर्स के अलावा Optuna में और भी कुछ अच्छे फीचर्स होते हैं, अ, जैसे कि एक फीचर है डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग का।
सो अगर आप चाहो तो आप डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग की हेल्प से जो पूरा का पूरा स्टडी कंडक्ट कर रहे हो Optuna में, उसको आप फास्ट कर सकते हो, बिकॉज अलग-अलग ट्रायल्स अलग-अलग डिवाइस पे रन होंगे और आपको थोड़ा फास्टर, अ, ऑप्टिमाइजेशन मिलेगा। इसके अलावा Optuna का जो इंटीग्रेशन है विथ अदर लाइब्रेरीज वो भी बहुत स्ट्रांग है। मतलब साइकिट लर्न के साथ बात कर लो, केरास के साथ बात कर लो, पाईटॉर्च के साथ बात कर लो, इनफैक्ट एम एल फ्लो जैसी लाइब्रेरीज के साथ भी Optuna का जो इंटीग्रेशन है that is very very strong. So ये कुछ एक पॉइंटर्स हैं, कुछ एक फीचर्स हैं जिनकी वजह से आई पर्सनली फील कि Optuna is probably the best hyperparameter tuning framework out there और you should definitely know. And the best part is कि आप इसको Machine Learning में भी यूज़ कर सकते हो, आप इसको डीप लर्निंग में भी यूज़ कर सकते हो एंड ये आपको इक्वली अच्छे रिजल्ट्स देता है। So I would recommend go out, try this framework on your favourite data set and इसको सीखो। This is one skill one armour जो अगर आपके पास होगा तो आप बहुत कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को भी आसानी से सॉल्व कर पाओगे। So this was my attempt of explaining Optuna in one video. I really hope मैं कुछ वैल्यू क्रिएट कर पाया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ डू सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।